सभी साथियों को जय हिंद। आज हम लोग बात करेंगे बी टी एस सी जो ड्राइवर है, ड्राइवर का जो बहाली है, ऑटोमेटेड पद्धति से वाहन दक्षता की जांच जो होगा उसका syllabus क्या है, इसी पर हम लोग बात करेंगे। ऑटोमेटेड पद्धति से वाहन दक्षता की जो जांच होगा उसका syllabus पर जो है उसी पर हम बात करेंगे। यह जो टेस्ट होगा पूरा सौ मार्क्स का होगा, इसमें साठ नंबर लाना आवश्यक होगा, साठ प्रतिशत कहें या साठ नंबर आवश्यक होगा। और आपको बता दूं, अगर इस एग्ज़ाम में आप सौ अंक लाते हैं वाहन दक्षता में गुना ज़ीरो पॉइंट एट से करके आपका ये अस्सी नंबर हो जाएगा, अस्सी नंबर ये जुड़ेगा। और सी बी टी टू जो होगा, सी बी टी टू वो पचास मार्क्स का होगा और इसमें गुना ज़ीरो पॉइंट फोर होगा, दस से आप अगर दीजिएगा तो पंचों का बीस नंबर हो जाता है। तो कुल मान लीजिए आप कितना, अस्सी प्लस बीस इक्वल टू सौ, ये इसी से मेरिट बनेगा आपका। फर्स्ट एग्जाम में कितना भी अंक क्यों ना हो, कम से कम अंक भी हो चालीस, जो इससे भी कम अंक हो, जो वहाँ क्वालिफाई किए हैं आप, अगर आप क्वालिफाई कर गए हैं और आगे अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो आपका मेरिट बनने से कोई रोक नहीं सकता है। इसलिए ध्यान रहे, पीछे वाला नंबर को लेके भीड़ अधिक है, ये ना सोचे कि भीड़ बहुत है, मेरा नंबर कम है तो ये मेरिट में प्रभाव पड़ेगा। इसका मेरिट से कोई लेना देना नहीं है, इस बात पर आप ध्यान दें। अब हम लोग क्या बात करेंगे टेस्ट पर। जो आपका वाहन दक्षता जांच होगा उसमें पहला नंबर टेस्ट क्या है, जो दस नंबर का टेस्ट है वो क्या है, सीट बेल्ट। सीट बेल्ट आप पूरा जितना वाहन दक्षता के पूरा टाइमिंग में सीट बेल्ट का आप किस प्रकार से उपयोग करते हैं, कैसे अच्छा से लगा पाते हैं कि नहीं, इस पर दस मार्क्स दिया जाएगा आपको। जो कि इस पे अगर आप अभी से ध्यान दें तो ये नंबर आप आराम से उठा सकते हैं, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। ये प्लस पॉइंट हो जाएगा आपका दस पॉइंट, दस नंबर जो ये हो जाएगा क्या हो जाएगा, प्लस पॉइंट हो जाएगा अगर अभी से सीट बेल्ट पर ध्यान दें। मैं आगे छः पॉइंट पर अलग-अलग वीडियो लाऊंगा। आज मैं सिर्फ आपको समझने के लिए एक ही में पूरा जो syllabus है वाहन दक्षता का वो दिखा रहा हूँ आपको। ये ग्रेडियंट ट्रैक, अप हिल, ढाल ट्रैक और चढ़ाव ट्रैक, मतलब पहाड़ी चढ़ाव, ये दोनों इसमें आपको पाँच नंबर दे रहा है। क्या है, पाँच नंबर। ये थोड़ा टफ है, अगर आप ड्राइविंग करते हैं तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। पाँच नंबर जो है, ये दस नंबर सीट बेल्ट का तो आप आसान से उठा सकते हैं अगर अभी से ध्यान देंगे। और ये जो पाँच नंबर है पहाड़ी पर और कौन ढाल ट्रैक पर। ये जो भी पाँच नंबर, ये भी आसान है। Stopping at up hill zone, stopping at मतलब चढ़ाव पर थोड़ा सा रुकना है, स्टॉपिंग एट अप हिल वहाँ रुकना है। Roll back on up hill not more than one feet, back आना है लेकिन कितना, एक फीट से ज़्यादा बैक नहीं आना है। बैक आना है लेकिन एक फीट से ज़्यादा बैक नहीं आना है। कितना नंबर का है ये? पाँच नंबर का। ये भी कोई बड़ी टेस्ट नहीं है, अगर आप अच्छे से गाड़ी सीखिएगा और क्लच ब्रेक पे अच्छा कंट्रोल हो जाएगा आपका, clutch accelerator brake A B C पर, एक्सलेटर ब्रेक क्लच पे, एक्सलेटर ब्रेक क्लच पे, तो आराम से ये भी पाँच नंबर आप उठा सकते हैं आराम से। तीसरा टेस्ट है जो पार्लर पार, पार्लल पार्किंग, मतलब समानांतर पार्किंग, समानांतर पार्किंग। ये कितना नंबर का है? पच्चीस नंबर का। कितना नंबर का? पच्चीस नंबर का। ये थोड़ा सा टफ है, लेकिन प्रैक्टिस अगर आप करते हैं तो कुछ टफ नहीं है, सब आसान है। Curve hit not more than one, एक बार से ज़्यादा आपको कहीं हिट नहीं कर सकते। कर्व मतलब वो साइड से कहीं आप हिट ना कर दें, कहीं साइड से आप जो साइड में उसका होगा बाउंड्री उसमें आप हिट ना करें। अगर एक बार से ज़्यादा हिट करते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। अनसेकुलेटेड रिवर्स, अनसेकुलेटेड रिवर्स मतलब अनियंत्रित रिवर्स नॉट मोर देन चार बार, रिवर्स चार बार आप नॉट मोर देन फोर बार, चार बार से ज़्यादा आप नहीं कर सकते। अनिर्धारित बैक, अनिर्धारित बैक या तो इसका क्या कर सकते हैं, चार बार से ज़्यादा आप नहीं कर सकते। बैक करने से टाइम हो सकता है कि आपसे बैक हो जाए, पीछे हो जाए गाड़ी, चार बार से ज़्यादा आप गाड़ी को बैक नहीं कर सकते हैं। स्टैंडर्ड पाथ पर चलना है, किस पे चलना है? स्टैंडर्ड पथ पर चलना है, मतलब एकदम जो रेगुलेशन रोड है एकदम उसी से निकलना है। पार्किंग इस साइड द बॉक्स, जहाँ बॉक्स होगा उसमें आपको गाड़ी को क्या करना है, पार्क करना है। पार्किंग का आपका दस नंबर इस पार्किंग से देगा। और, और ना और निर्धारित रिजर्व रिवर्स अगर नहीं करते हैं, अच्छा से आप बैक कर लेते हैं एकदम अच्छा सिंपल से गाड़ी बिना हिलाए डुलाए, तो पाँच नंबर। और कर्व हिट, कर्व हिट अगर साइड से अच्छा से पार्किंग करते हैं, साइड से नॉट मोर देन बिना टच किए कर्व हिट अच्छा से पार्क लगा देते हैं गाड़ी सीधा से, तो दस नंबर। ये टेंडर पाथ में तो मतलब चलना है सिर्फ। ये हो गया दस नंबर ये और दस नंबर ये, बीस और पाँच पच्चीस। इसमें जो आसान है, सब आसान है। प्रैक्टिस अगर आप अच्छा से कर रहे हैं तो ये सभी आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। टी से अच्छा ही है, टी में रिस्क ज़्यादा है, इसमें रिस्क थोड़ा कम है। ड्राइविंग एट जंक्शन, चौथा में चलिए, चौथा जो पॉइंट है ड्राइविंग एट जंक्शन। चौथा पॉइंट क्या है, जंक्शन मतलब चौराहे पर गाड़ी चलाना, जहाँ जंक्शन हो, जंक्शन जहाँ तीनों तरफ से गाड़ी आता हो, चार गो जंक्शन, वही हुआ जैसे रेलवे जंक्शन होता है जहाँ से तीन चार तरफ जाती है। ओबेइंग ट्रैफिक, ट्रैफिक सिग्नल को आप अच्छा से देखना, इस पर भी मैं वीडियो ला दूंगा। ट्रैफिक सिग्नल को अच्छा से आप मेंटेन कीजिएगा तो दस नंबर देगा। ट्रैफिक सिग्नल को वेल मेंटेन कीजिएगा तो दस नंबर। और halting at stop line zebra crossing, halting at stop line and zebra crossing, मतलब बोल रहा है कि जहाँ स्टॉप लाइन है और या जेब्रा क्रॉसिंग, वहाँ आपको क्या करना है, रुकना है। क्या करना है, रुकना है। आराम इस, ये भी आसान है, ये भी आप, ये भी आसान है। आराम से आप कितना नंबर ले सकते हैं, पंद्रह नंबर, दस नंबर इसमें, पाँच नंबर इसमें। आसान तो सब है, ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है, बशर्ते है कि आप अच्छा से तैयारी में इसका प्रैक्टिस कर रहे हो। अब चलते हैं पाँचवा पर। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, फिर मैं इसका अलग-अलग करके वीडियो लाऊंगा। आज वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है क्योंकि छः पॉइंट है, छः वो पॉइंट को मैं समझा रहा हूँ आपको एक ही वीडियो में। अब है एट ट्रैक, एट ट्रैक तो आप जानते ही होंगे, एट ट्रैक, एट ट्रैक तो आप जानते होंगे, एट ट्रैक पर ही गाड़ी चलाना है। Curve hit not more than one, curve hit वही बोला साइड से आप साइड टच नहीं कर सकते हैं एक बार से ज़्यादा, एक बार से ज़्यादा अगर टच करते हैं डिस्क्वालीफाई हो जाइएगा। नो रिवर्स, बैक गियर भी आप नहीं लगा सकते हैं अगर सटाते नहीं हैं, कर्व हिट में साइड में सटाते नहीं हैं, और नो रिवर्स, रिवर्स नहीं लेते हैं। और स्टैंडर्ड पाथ पर अगर सही से चलते हैं और स्टॉपिंग मोर देन पाँच सेकेंड, पाँच सेकेंड आपको क्या करना है, रोकना है, पाँच सेकेंड के लिए आपको रोकना है। ये सभी मिला के कितना हो जा रहा है आपका, बीस नंबर, ये आपको बीस नंबर यहाँ से मिलने वाली है। ये भी आसान है, ज़्यादा टफ नहीं है, आराम से आप अगर चलिएगा तब। अभी गाड़ी कौन सा देगा ये फाइनल ऑब्जर्व नहीं हो पा रहा है, पता नहीं चल पा रहा है, लेकिन छोटा ही गाड़ी रहेगा, ज़्यादा उम्मीद है। अब चलते हैं लास्ट और अंतिम बिंदु पर, reverse S formation. Reverse S formation, S formation क्या करना है, रिवर्स में बनाना है। ये कुल पच्चीस अंक का है, ये पच्चीस अंक का है। इसमें curve hit not more than तीन बार, रिवर्स में अगर एस बनाते हैं तो साइड हिट तीन बार कर सकते हैं, तीन बार से ज़्यादा आपको नहीं करना है।
ऐसे टारगेट तो होना चाहिए कि एक बार भी नहीं होना चाहिए, तीन बार क्यों, तब दस नंबर का दस नंबर मिल जाएगा आपको। स्टॉपेज मोर देन पाँच सेकंड, पाँच सेकंड आप पाँच सेकंड से अधिक आपको नहीं रुकना है। Forward not more than two बार आगे जाना है, जा दो बार से ज़्यादा अधिक आगे नहीं करना है। स्टैंडर्ड पथ पर चलना है तो पच्चीस अंक। कुल मिला के कितना का अंक का है, सौ अंक का है। तो इसका लाना कितना है, साठ प्रतिशत अंक अगर लाते हैं तब आप सी बी टी सौ में साठ अंक लाते हैं तो आप पास होंगे, तब सी बी टी टू के लिए, सी बी टी टू के लिए आप जाएंगे। इसलिए ध्यान से अच्छा से आप ज़रूर मस्ती से बहुत सुंदर से टेंशन ज़्यादा लेके ना आप ट्रायल दें। धन्यवाद। आज के इस वीडियो को रखेंगे यहीं तक, काफ़ी लंबा हो गया है।